भारत में 5G launch हो चुका है, जो कि प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा शुरुआत किए गए हैं। तो आइए जानते हैं इस 5G के बारे में। Number 5, 5G network 5th generation का मोबाइल नेटवर्क है। यह एक नई ग्लोबल वायरलेस सिस्टम है। यह 2G, 3G और 4G से कई गुना ज़्यादा फास्ट काम करेगा। 5G network दुनिया के और भी देशों में पहले से मौजूद है। 5G 3 bands पे काम करता है, लो बैंड, मिड बैंड और हाई बैंड पर। नंबर 4, भारत के अभी 13 शहरों में 5G की शुरुआत कर दिया गया है। वो शहर है दिल्ली, अहमदाबाद, बेंगलुरु, चेन्नई, चंडीगढ़, गांधीनगर, गुरुग्राम, हैदराबाद, जामनगर, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई और पुणे। नंबर 3, पूरे भारत में 5G network की शुरुआत 2023 तक हो सकती है। वैसे रिलायंस इस दिवाली तक 5G की सर्विस पूरे देश में शुरू कर सकता है। नंबर 2, देश में 5G network आने के बाद कस्टमर्स को बेहतर कॉल और कनेक्टिविटी की सुविधा मिलेगी, जो कि मूवी और अन्य चीजों को चुटकियों में डाउनलोड कर सकेंगे। नंबर 1, यह 5G service Airtel की है और यह 5G network सिर्फ 5G phone में ही चलेगी। 5G का रिचार्ज प्लान 4G के मुकाबले ज़्यादा हो सकती है। अगर आप 5G network का लुत्फ उठाना चाहते हैं तो आपको इसके लिए 5G phone लेना पड़ेगा। यह जानकारी आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें, वीडियो को लाइक एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।